क्या आपने कभी सुना है कि किसी पत्थर को बजाने पर डमरू की आवाज निकले? शायद आपको यकीन ना हो, पूरी कहानी बताते हैं, पहले आप खुद ये वीडियो देखें। ये रहस्यमयी गुफा himachal प्रदेश में है। इस गुफा में शिव भक्ति और प्राचीन मान्यताओं का अनोखा संगम देखने को मिलता है। तो चलिए हम आपको यहाँ की पूरी कहानी सुनाते हैं। आखिर पत्थरों से क्यों निकलती है डमरू की आवाज, ये रहस्य जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखें। himachal के पहाड़ और सुंदर वादियों के बीच बसी है शिव आस्था। mahadev की इस गुफा का नाम है शिव ढांक गुफा। ये गुफा आपको सोलन जिले के ऊंचे पहाड़ों पर मिलेगी। स्थानीय लोगों से बातचीत में पता चला कि इस गुफा में एक ऐसा शिवलिंग है जो यहाँ स्वयं प्रकट हुआ। इसी कारण से इस जगह की दिव्यता और भी बढ़ जाती है। पर सबसे अनोखी बात तो ये है कि यहाँ पत्थरों को बजाने पर डमरू की आवाज निकलती है। इसी से जुड़ी शिव ढांक गुफा के बारे में कुछ प्राचीन मान्यताएं भी हैं। कहा जाता है कि भगवान शिव स्वयं इस पहाड़ी पर निवास करते हैं। यही वजह है कि यहाँ के पत्थर डमरू की आवाज निकालते हैं। ये आवाज आज से नहीं बल्कि सालों पुरानी है। माना जाता है कि समय के साथ साथ इस पहाड़ी को बहुत नुकसान पहुंचा, बहुत बदलाव हुए, लेकिन यहाँ पत्थरों से निकलने वाली डमरू की आवाज आज भी कायम है। डमरू की आवाज शिव भक्तों को यहाँ खींच लाती है। हर साल शिवरात्रि के मौके पर यहाँ एक भव्य मेला लगता है। दूर दूर से भक्त भगवान शिव के दर्शन करने पहुँचते हैं। सावन के महीने में भी इस गुफा में शिव भक्त शिवलिंग पर अभिषेक करने आते हैं। माना जाता है कि अगर यहाँ सच्चे मन से कोई मन्नत मांगो तो वो जरूर पूरी होती है। अगर आप भी शिव ढांक गुफा के दर्शन करना चाहते हैं और पत्थरों से निकलने वाली डमरू की आवाज को खुद सुनना और देखना चाहते हैं तो जाते जाते mahadev की इस रहस्यमय गुफा तक का रास्ता भी जान लीजिए। इसके लिए आपको सोलन शहर से बरोग की ओर जाते हुए चेवा गांव तक पहुंचना होगा। यहां से करीब 1.5 से 2 घंटे का पैदल रास्ता तय करें। ये रास्ता करीबन 2 से 2.5 किलोमीटर का है। रास्ते में आपको खूबसूरत नज़ारे दिखेंगे जो आपके ट्रैक को रोमांच से भर देंगे। गुफा तक जाने के लिए सीढ़ियों का इस्तेमाल करें। यहाँ शांति और शिव भक्ति की आस्था आपका मन मोह लेगी। जाते जाते आपको ये भी बता देते हैं कि सावन का महीना 19 अगस्त तक चलेगा, तो इस सावन में शिव ढांक गुफा के दर्शन का प्लान जरूर बनाएं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही वीडियोस के लिए देखते रहें लोकल 18।